नमस्कार, आप देख रहे हैं N27news और आपके साथ मैं हूं रेशम खान। loksabha चुनाव के लिए उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया है। वहीं bjp ने इस सीट से योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री जितिन प्रसाद को प्रत्याशी बनाया है। वहीं जितिन के प्रत्याशी बनने के बाद इस सीट से वरुण गांधी का पत्ता कट गया है। इसी के साथ पीलीभीत से पहले चरण में मतदान होंगे और इसके लिए 27 मार्च 2024 को नामांकन का आखिरी दिन है। वहीं सोमवार को जब नितिन प्रसाद पीलीभीत पहुंचे और दो कार्यक्रमों में हिस्सा लिया तो उसमें भी कहीं वरुण गांधी नजर नहीं आए। ऐसे में ये सवाल उठ रहे हैं कि वरुण गांधी क्या करेंगे। दरअसल ये सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि bjp के प्रत्याशी ऐलान करने से पहले ही वरुण गांधी ने नामांकन के लिए चार सेट में पर्चा खरीदा था और माना जा रहा है कि वरुण ने चुनाव लड़ने का पूरा मन बना लिया है। हालांकि वो election लड़ेंगे या नहीं, इस पर कयासों का दौर चल रहा है। वहीं आपको बता दें कि वरुण गांधी के पास कुछ विकल्प है जिससे कि वो चुनाव लड़ सकते हैं। जैसे कि वरुण गांधी के पास पहला विकल्प ये है कि वह निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़े। हालांकि जानकार बताते हैं कि इस बात की संभावना बहुत कम है और ये इस बात पर निर्भर करता है कि वरुण गांधी bjp से बगावत करते हैं या नहीं। वहीं दूसरा विकल्प यह है कि सपा प्रत्याशी ने भी बीते दिनों वरुण गांधी को ऑफर दिया था कि अगर bjp ने उन्हें टिकट नहीं दिया तो मैं उनके लिए सीट खाली कर दूंगा। अब देखना यह होगा कि इस हालात में वरुण गांधी क्या करेंगे। लेकिन अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे n27news।
आप देख रहे हैं n27news, पकड़ हर खबर पर।